नवस्कार दोस्तों, आपका फिर्से स्वागत है हमारे चैनल पर, आज हम बात करेंगे करकलगन के बारे में करकलगन रासियों में चौथा रासि होती है, करकलगन के स्वामी चंदर होते हैं करकलगन जन्में हुए जातकों का सुभाव कुछ इस प्रकार होता है आम तोर पर करक लगन के जातकों का चहरा गोल होता है आखी गोल-गोल होती है कत और काठी में यह अच्छे होते हैं इनके बाल लंबे अथ्वाग वीरल हो सकते है इनका वजन समाने से अधिक होता है जिसे यह कम करने के लिए बहुत प्रयास करते हैं इनका निचला हिस्सा खास कर नाभी से नीचे वाले हिस्से कुलहूं वाले छेतर पर यहाँ ज्यादा बड़े होते हैं इनका अक्सर यहाँ मन होता है कि निचले हिस्से के वजन को कम करें इनके पैर छोटे हो सकते हैं परन्तु यहाँ मजबूत होते हैं सरीर सुड़ोल यवं सुंदर होता है इन में एक बहुत अच्ची नित्यत्थ की छमता होती है या किसी भी कारे में नित्यत्थ करने के लिए पीछे नहीं हटते हैं इन में नित्यत्थ वाले गुन होते हैं वैदिक जोतिसी के ब्रिहस्पति ग्रह को सबसे अच्छा ग्रह माना गया है। आय में सुक्र होते हैं, इनके व्यवार में आय में सुक्र ग्रह के स्वामी होते हैं, यह अपने सुखों के लिए खर्च करते हैं। इनके धन के भाव में सूर्य और भाग एक में अधिपति देवगरह होते हैं, धन का अत्यतिक स्रोथ होता है, समानता या बुद्धिमान वेक्ति होते हैं और बुद्धी से धन अरजित करते हैं। करक रासिका स्वामी चंद्र होता है और इनके इस्त देव अरादे सीव, महादेव, सीव जी होते हैं। इन्हें महादेव जी की पूजा अपने जिवनकार में करनी चाहिए, इन्हें सुब फल के लिए मोती पहनना अती सुब होता है। यह था करक लगने जातक के सुभाव और उनके एक छोटे से उपाए। इसी तरह हम आगे के वीडियो में मिलते हैं किसी और लगने के साथ। तब तक के लिए राधे राधे।